Hello everyone, welcome once again to my channel. आप सभी ने रेलवे से रिलेटेड वोकेबलरी का Part-1 वीडियो ज़रूर देखा होगा। यह वीडियो उसी का Part-2 है। चलिए शुरू करते हैं कुछ और वर्ड्स के साथ। तो यहाँ पर स्लाइड को देखिए। सबसे पहला वर्ड है इस स्लाइड का लगेज। स्पेलिंग देखिए L U double G A G E. Luggage का मतलब होता है सामान, यानी यात्री लोग जो अपने साथ लेकर आते हैं। इसके बाद देखते हैं अगला वर्ड जो कि है लावट्री। स्पेलिंग है L A V A T O R Y. Lavatory का मतलब होता है शौचालय, यानी कि वॉशरूम। देखते हैं अगला वर्ड मीटर गेज। स्पेलिंग देखिए मीटर गेज की, M E T R E metre gauge G A U G E. Metre gauge का यहाँ पर मतलब होता है छोटी लाइन। जैसा कि मैं पहले भी आपको बता चुकी हूँ जब मैंने आपको ब्रॉड गेज के बारे में बताया था, तो ये जो गेज होता है ये रेल्स की बीच की दूरी को मापने के लिए यूज किया जाता है, यह नॉर्म्स गेज। तो मीटर गेज का यहाँ पर मतलब हो जाएगा छोटी लाइन, यानी कि ट्रेन जिन पटरियों पर चलती है उनके बीच की दूरी जब कम हो जाती है वो कहलाती है आपकी छोटी लाइन। ठीक है, इसके बाद नेक्स्ट वर्ड है नैरो गेज। स्पेलिंग देखिए N A double R O W, it's narrow, and gauge की spelling as usual G A U G E. Narrow gauge का यहां पर मतलब होता है सकरी लाइन। नैरो गेज में रेल के पटरियों की जो बीच की दूरी होती है वो और भी कम हो जाती है, इसलिए इसे नैरो गेज बोला जाता है। आपको ध्यान रखना है कि ब्रॉड गेज, मीटर गेज और नैरो गेज, इन तीनों में डिफरेंस होता है जो कि रेल की पटरियों की बीच की दूरी के हिसाब से डिसाइड किया जाता है। नेक्स्ट वर्ड देखते हैं पैसेंजर ट्रेन। स्पेलिंग है P A double S E N G E R, it's passenger. Train की स्पेलिंग बेहद ही आसान, T R A I N. Passenger train का मतलब होता है यात्री गाड़ी। देखते हैं इस स्लाइड का आखिरी वर्ड जो कि है प्लेटफॉर्म। स्पेलिंग है P L A T F O R M. Platform को हिंदी में हम प्लेटफॉर्म ही बोल देते हैं। आइए बढ़ते हैं अगली स्लाइड की तरफ और देखते हैं रेलवे से रिलेटेड कुछ और वर्ड्स। तो अगला वर्ड है हमारा प्लेटफॉर्म टिकट। प्लेटफॉर्म टिकट को हम हिंदी में भी प्लेटफॉर्म टिकट ही बोलते हैं, इसका कोई दूसरा वर्ड नहीं है। स्पेलिंग बेहद ही आसान, P L A T F O R M, it's platform, और टिकट की स्पेलिंग होती है T I C K E T. इसके बाद अगला वर्ड है पैसेंजर। पैसेंजर की स्पेलिंग सेम ही है, अभी मैंने आपको बताया था। पैसेंजर का मतलब होता है यात्री। इसके बाद है पेनाल्टी। स्पेलिंग देखिए P E N A L T Y, penalty. Penalty का मतलब होता है दंड। यह वर्ड भी अक्सर यूज किया जाता है Railways में, आपने देखा ही होगा। इसके बाद अगला वर्ड है rail, R A I L, rail. Rail का मतलब होता है पटरी।
जी हाँ, रेल मीन्स पटरी होता है जिस पर छुक छुक करके ट्रेन चलती है। अब देखते हैं अगला वर्ड रिजर्वेशन। स्पेलिंग देखिए, R E S E R V A T I O N, reservation, जिसका मतलब होता है आरक्षण। इसके बाद इस स्लाइड का आखिरी वर्ड है रिटायरिंग रूम। स्पेलिंग देखिए, R E T I R I N G, it's retiring. Room की स्पेलिंग आप जानते ही हैं, R double O M room. Retiring room का मतलब होता है विश्राम घर, जहां पर पैसेंजर्स आराम कर सकते हैं। आशा करती हूँ दोस्तों आप सभी को ये वोकैबुलरीज समझ में आ रही होगी। चलिए अब बढ़ते हैं अगली स्लाइड की तरफ और देखते हैं अगला वर्ड जो कि है railway yard. इस वर्ड को तो आपने ज़रूर सुना होगा। स्पेलिंग देख लेते हैं एक बार, R A I L W A Y, it's railway. Yard की स्पेलिंग होती है Y A R D. Railway yard का मतलब होता है खाली डिब्बे के खड़ा होने का स्थान, यानी जो बोगीज होती हैं, कंपार्टमेंट होते हैं जिनमें बैठकर आप ट्रेवल करते हैं, तो वे होते हैं डिब्बे। तो रेल के उन्हीं डिब्बों को, यानी उन्हीं खाली डिब्बों को खड़ा करने का जो स्थान होता है उसे कहा जाता है railway yard. अब देखते हैं अगला वर्ड रेलवे मेल सर्विस। ठीक है, बहुत ही इंपॉर्टेंट वर्ड फ्रेज है। स्पेलिंग देख लीजिए, रेलवे की स्पेलिंग पहले की तरह R A I L W A Y railway, M A I L it's mail, S E R V I C E it's service, railway mail service, जिसकी हिंदी होती है रेलवे डाक सेवा। चलिए अब देख लेते हैं अगला वर्ड फ्रेज। यहाँ पर मैं फ्रेज क्यों बोल रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर एक से अधिक वर्ड हैं, इसीलिए मैं यहाँ पर फ्रेज बोल रही हूँ। ऑलराइट, रेलवे प्रोटेक्शन फोर्स, ये वर्ड भी आपने सुना होगा, बेहद ही इंपॉर्टेंट रेलवे के लिए, जिसकी हिंदी मीनिंग होती है रेलवे सुरक्षा बल। इसे हम शॉर्ट फॉर्म में बोलते हैं rpf। आइए देख लेते हैं स्पेलिंग एक बार। रेलवे की spelling as usual R A I L W A Y, it's railway. Protection की spelling P R O T E C T I O N, it's protection. और फोर्स की स्पेलिंग होती है F O R C E, railway protection force. देखते हैं नेक्स्ट वर्ड जो कि है railway staff. Spelling as usual railway की R A I L W A Y railway, staff S T A double F. Railway staff का मतलब होता है रेलवे कर्मचारी। नेक्स्ट वर्ड है स्कैवेंजर। स्पेलिंग देखिए S C A V E N G E R. Scavenger का मतलब होता है सफाई करने वाला, यानी कि स्वीपर। इसके बाद स्लाइड का आखिरी वर्ड है स्लीपर बर्थ। स्लीपर बर्थ की स्पेलिंग देख लीजिए S L double E P E R, it's sleeper. Berth की spelling B E R T H. Sleeper berth का मतलब हो जाएगा शयिका, यानी सोने का स्थान।
चलिए अब देखते हैं नेक्स्ट और लास्ट स्लाइड में कुछ और वर्ड्स। तो अगला वर्ड है सबवे। स्पेलिंग देखिए, S U B W A Y. Subway का मतलब होता है सुरंग मार्ग, यानी जो चट्टानों को, पहाड़ों को काट कर मार्ग बनाया जाता है और उसमें से ट्रेन को पास कराया जाता है, तो वो कहलाता है आपका सबवे। इसके बाद है टर्मिनस। इस वर्ड को भी आपने बहुत सुना होगा। टर्मिनस की स्पेलिंग देखिए, T E R M I N U S. Terminus का हिंदी मतलब होता है अंतिम स्टेशन। यहां पर अंतिम स्टेशन से क्या मतलब है, आइए जानते हैं। जिन्हें पता है वेल एंड गुड, जिन्हें नहीं मालूम है उनके लिए मैं बता दूं, टर्मिनस एक ऐसा स्टेशन होता है जहां से ट्रेनों के आगे जाने के लिए कोई ट्रैक अवेलेबल नहीं रहता है। इसका मतलब यह है कि ट्रेन जिस दिशा से आ रही है उसके आगे का सफ़र वह तय नहीं कर सकती है, लेकिन उसे सफ़र की शुरुआत करने के लिए उसी दिशा में वापस जाना होगा जिस दिशा से उसका आगमन हुआ है। आई होप आप समझ गए होंगे। चलिए अब बढ़ते हैं अगले वर्ड की तरफ, जो कि है टिकट चेकर। टिकट चेकर यानी कि टीसी, जिनसे आपकी मुलाकात अक्सर ही होती है जब भी आप ट्रेन में ट्रैवल करते हैं। आइए स्पेलिंग देख लेते हैं पहले। T I C K E T, ticket. Ticket की स्पेलिंग बेहद ही आसान। उसके बाद है checker, C H E C K E R. Ticket checker का मतलब होता है यात्रियों के टिकटों की जांच करने वाला व्यक्ति, आप सभी जानते हैं। चलिए अब देखते हैं इस स्लाइड और वीडियो का सबसे आखिरी वर्ड, जो कि है ट्रांसपोर्टेशन। जी हाँ, ट्रांसपोर्टेशन का मतलब होता है परिवहन। स्पेलिंग देख लेते हैं इसकी, T R A N S P O R T A T I O N, it's transportation. तो फ्रेंड्स, ये तो थे कुछ वर्ड्स रेलवे से रिलेटेड, सभी इंपॉर्टेंट वर्ड्स थे। आई होप आप सभी के काम में आएंगे। आप चाहें तो इन वर्ड्स vocabulary के नोट्स भी बना सकते हैं। आशा करती हूँ आप सभी को video पसंद आया होगा। यहीं पर मैं वाइंड अप करती हूँ। मिलते हैं अगले video में एक न्यू टॉपिक के साथ। तब तक के लिए keep smiling, keep studying. Thanks for watching, bye bye.